अहिंसा परमो धर्म। अहिंसा का मार्ग ही जीवन जीने की वास्तविक कला है। जीवन जीने की एक कला है, स्वयं को जानने की कला है। कहते हैं खुद को जानो, खुद में ही खुदा है, स्वयं में ही स्वयंभू है। यदि खुद को जानना है, स्वयं को अनुभव करना है, तो अहिंसा का जो है मार्ग अपनाना भगवान महावीर ने सिखाया लोगों को। यह अहिंसा का मार्ग स्वयं में बहुत आसान है। आज हमें महान विभूति आचार्य विद्यासागर जी महाराज का एक लेख पढ़ने को मिला, तो मुझे लगा कि ये क्यों ना आपके साथ भी शेयर किया जाए। अहिंसा के अभाव में आत्म उपलब्धि यानी खुद को पहचान लेना संभव नहीं है। इसके लिए अहिंसा जो यम पतंजलि योग दर्शन में अष्टांग योग अर्थात यम, नियम, आसन, प्राणायाम, ध्यान, धारणा, समाधि, प्रत्याहार इत्यादि आठ अंगों में यम जो पहला अंग है उसको पंचव्रत भी कहा जाता है। यम अर्थात अंतरंग साधना है, जिसमें अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य और सत्य ऐसी पांच व्रत है। जिसमें अहिंसा की यदि बात करें तो कहा गया कहा गया है कि अहिंसा के अभाव में स्वयं की पहचान नहीं होती है। विश्व का हर व्यक्ति सुख चाहता है, विश्व का हर व्यक्ति सुख चाहता है, और चाहे भी क्यों ना, क्योंकि वो परमानंद का संतान है। परम पिता परमात्मा जो परमानंद अर्थात परम आनंद आनंद की अनुभूति ही तो जीवन है, लेकिन वह दुख से भयभीत भी है। भगवान महावीर ने अहिंसा का जो सिद्धांत दिया है वह अत्यंत सुख चाहने वालों के लिए दिया है। लेकिन जब हम प्रवचन सुनते हैं तो ख्याल आता है कि कब प्रवचन खत्म हो और हम घर चलें। यह जो आकुलता और अशांति है, यही आपको अहिंसा से दूर रखती है। दूसरों को पीड़ा देना हिंसा है, यह अधूरी परिभाषा है। इस तरह की हिंसा के त्याग से जो अहिंसा आती है वह भी अधूरी है, क्योंकि स्वयं के साथ भी हम कई बार हिंसा करते हैं, स्वयं के साथ भी हिंसात्मक होते हैं। जो भोजन सुपाच्य नहीं है वो भी जबरदस्ती करते हैं, नशा व्यसन करके भी शरीर को हम कष्ट देते हैं, इत्यादि भी जो है हिंसा है। वास्तव में जब तक आत्मा से राग द्वेष समाप्त नहीं होते तब तक अहिंसा नहीं आती। अहिंसा की परिभाषा के रूप में भगवान महावीर ने कहा, जियो और जीने दो। इसमें जियो को पहले रखा और जीने दो को बाद में, क्योंकि जो ठीक से जिएगा नहीं वह तो दूसरों को भी नहीं जीने देगा। जो स्वयं को जीने नहीं देना चाहता वह स्वयं को सुरक्षा नहीं देता, वह सबसे खतरनाक होता है। राग द्वेष से मुक्त होकर जीना है, यह अहिंसा की सर्वोत्तम उपलब्धि है। शांति के अनुभव के साथ जो जीवन है उसका महत्व नहीं समझा और महत्व नहीं समझना ही हिंसा का पोषण है। व्याकुल हो व्याकुल हो जाना, रात दिन बेचैन रहना भी हिंसा है। ऐसे में आपके मन, वचन और कर्म की जो भी स्थिति होगी उसका असर दूसरों पर भी पड़ेगा। द्रव्य हिंसा और भाव हिंसा, यह दो प्रकार की हिंसा होती है। शारीरिक गुणों का घात करना द्रव्य हिंसा है और आध्यात्मिक गुणों का आघात करना, उनमें व्यवधान करना भाव से जो है भाव हिंसा अर्थात अपने अंदर की हिंसा। द्रव्य हिंसा में दूसरों के प्रति हिंसा हो भी सकती है और नहीं भी, लेकिन भाव हिंसा में अपनी आत्मा का विनाश जरूर होता है। कहते हैं ना, कर्म से ज़्यादा महत्वपूर्ण कर्म के पीछे का भाव होता है। इसका प्रभाव पूरे विश्व पर पड़ता है। स्वयं को कष्ट देने वाला यह न समझे कि इससे सिर्फ उसका नुकसान होगा, इससे पूरे विश्व का नुकसान होगा। कर भला तो हो भला, लेकिन किसका भला करो? सबसे पहला अपना करो। प्रेम करो, खूब करो, मगर किससे? सबसे पहले अपने से करो। इसलिए भगवान महावीर का संदेश है कि हिंसा के भाव से दूसरे का विघटन बाद में होगा, पहले अपने प्राणों का विघटन होगा। अपने प्राणों का विघटन होना ही हिंसा है। हमारे भावों का दूसरों पर भी असर पड़ता है। हिंसा हमारे राग और द्वेष के कारण होती है। इसलिए भगवान महावीर कहते हैं, स्वयं बचो तो दूसरे को अपने आप बचा लोगे। दूसरे को बचाने जाओगे तो वह बचे जरूरी नहीं है, लेकिन खुद राग द्वेष से बच जाओगे तो हिंसा संभव नहीं है। हमारी दृष्टि भी भावों के तरफ होनी चाहिए। यह मान लेने से कि मैं शरीर हूँ या शरीर ही मैं हूँ, हिंसा आरंभ हो जाती है। यह अज्ञान और शरीर के प्रति राग ही हिंसा का कारण है, क्योंकि जब शरीर की याद आती है तो देहाभिमान आ जाती है। देहाभिमान अर्थात देह का अभिमान, जबकि होना चाहिए वैदेही, देह को हम भुलाएं, आत्मा को जागृत करें। हम स्वयं आत्मा के स्तर पर जीना सीखें और स्वयं तब जिया जाता है जब सारी बाहरी प्रवृत्ति मिट जाती है।